नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel dietitian Lakshmi doctor Vineet में। मैं हूं आपकी अपनी dietitian and master of pharmacy Lakshmi Yadav. आजकल की तनाव भरी ज़िंदगी में हर इंसान के लिए मेमोरी का जो वीक होना है वो बहुत कॉमन हो गया है। हर व्यक्ति, हर इंसान याददाश्त कमज़ोर होने से परेशान है। अगर बात करें आयुर्वेद की तो आयुर्वेद में आचार्य श्री चरक कहते हैं कि शंख पुष्पी जो है वो मस्तिष्क के लिए टॉनिक है। जी हाँ, तो आज हम यही बात करने जा रहे हैं कि आयुर्वेद में ऐसे कौन-कौन से ब्रांड्स इंडिया में अवेलेबल हैं जो बिना किसी साइड इफ़ेक्ट्स के बच्चों को और ऐसे पेशेंट जिनको भी भूलने की तकलीफ़ है, जिनके भी मेमोरी लॉस में तकलीफ़ है, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। बने रहिए हमारे साथ। और अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो kindly subscribe our channel and share with your friends and family. दसवें नंबर पर है उंझा का शंख पुष्पी ब्राह्मी सिरप। ये जो सिरप है इसको बनाने के लिए शंख पुष्पी और ब्राह्मी का उपयोग किया गया है और ये सिरप बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा है। जितने भी विद्यार्थी यानी कि स्टूडेंट्स हैं वो इसे आसानी से यूज़ कर सकते हैं। पीछे की तरफ इसमें लिखा है किसे ये लेना है, किसे नहीं लेना है, क्या डोजेज़ हैं, ये सब आप इसमें देख सकते हैं। नाइन्थ नंबर पर है क्योर वेदा का मूड एलेक्सर। अगर आप इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें है अश्वगंधा, ब्राह्मी और अनंतमूल। जी हाँ, इन तीनों चीज़ों से मिलकर के ये बना है। अश्वगंधा चिंता अनिद्रा को दूर करती है, अनंतमूल याददाश्ता को बढ़ाता है, कंसंट्रेशन को बढ़ाता है। बात करें ब्राह्मी की तो ये ब्रेन सेल्स को डेवलप करता है। एक बहुत ज़रूरी बात है, ये जितने भी ये सायरप्स हैं इनमें शुगर बेस यूज़ किया गया है, तो डायबिटीज़ के पेशेंट इन्हें ना लें, अवॉइड करें। आप जब भी इन सायरप्स को ख़रीदेंगे पीछे दिया हुआ है कि आपको ये सायरप्स कैसे यूज़ करने हैं, कितनी क्वांटिटी में यूज़ करने हैं और कौन से एज ग्रुप के लोग इसे ले सकते हैं। चलिए बात करते हैं सातवें नंबर की सायरप की, प्रज्ञामृत सैरप। जी हाँ, इसमें है ब्राह्मी, शंखपुष्पी, जटामासी और वाचा। ये सभी चीज़ें आपके ब्रेन को डेवलप करती हैं, साथ-साथ तनाव को कम करती हैं। बात करें अगले सैरप की तो वो है वैद्यनाथ का शंख पुष्पी सैरप। ये सैरप मैंने भी पिया है, आपने भी कभी ना कभी लिया होगा। ये जो सैरप है इसमें भी अश्वगंधा है, सतावरी, ब्राह्मी और शंख पुष्पी है। ये भी ब्रेन को शांत करने, नींद अच्छे लाने और तनाव को कम करने का काम करता है। चलिए देख लेते हैं अगला सैरप, तो वो है जीवा का मैमोरिका सैरप। जी हाँ, यहाँ इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो उसमें है ब्राह्मी, शंखपुष्पी, कुशमाद, वाचा और धनिया। ये जो सैरप्स हैं ये सभी के डोज एक जैसे होते हैं। ये आपको रात को सोते वक्त पानी में डाइल्यूट करके लेने होते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट महसूस होता है तो प्लीज़ आप ये सैरप्स ना लें। नेक्स्ट है श्री श्री का मेध रासायन सैरप। जी हाँ, इसमें होता है शंखपुष्पी, ब्राह्मी, गुड़ुची, मुलेठी, जटामासी, वचा, अश्वगंधा और सतावरी, इन सभी चीज़ों से मिलकर के ये बना हुआ है। ये भी आप ले सकते हैं, ईज़िली मार्केट में अवेलेबल है और ये सारी चीज़ें तनाव कम करने और याददाश्त को बढ़ाने का काम करती हैं। इसके अलावा बात करें तो ये सारप दावा करता है मेमोरी इन्हेंस करने का, वीक इंटेलिजेंस को ठीक करने का। नेक्स्ट सैरप है डाबर का सरस्वता रेस्ट। जी हाँ, ये भी ईज़िली अवेलेबल है, ये डाबर का है। ये भी आपकी कंसंट्रेशन को इम्प्रूव करता है, मेमोरी को इन्हेंस करता है। अब हम देख लेते हैं नंबर सेकंड का सैरप। ये जितने भी सैरप्स हैं ये एंजाइटी और इंसोमिया वाले पेशेंट्स भी ले सकते हैं, उनके लिए भी काफ़ी मददगार होते हैं। नंबर सेकंड पर है केमोरैक्स का ब्रेन टॉनिक। यहाँ पर हम बात करें इंग्रेडिएंट्स की तो इसमें होता है ब्राह्मी, सतावरी, पीपली, लौंग, अश्वगंधा, गिलोय, सतावरी, इन सभी चीज़ों से मिलकर के ये बना हुआ है और ये भी हमारे शरीर में एंजाइटी को डिक्रीज़ करता है। इसके अलावा आईक्यू लेवल को इंक्रीज़ करता है, साथ ही एग्रेसिव बिहेवियर को कम करता है, यानी कि जिनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उनके लिए भी ये सायरप बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। नंबर वन पर है हिमालय का मेंटेन डी एस सायरप। जी हाँ, ये सायरप जो है दो फॉर्म्स में अवेलेबल है। डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए विदाउट शुगर बेस का सायरप भी मार्केट में अवेलेबल है जो ईज़िली परचेस किया जा सकता है। बात करें इंग्रेडिएंट्स की तो इसमें होता है अश्वगंधा, शंखपुष्पी, जटामासी, बादाम, हरिगीतिका, गिलोय, अदरक, सौंफ, काली मिर्च, इलायची, इन सभी चीज़ों से मिलकर के ये बना हुआ है। बात करें इसके यूजेस की तो ये मेमोरी और लर्निंग डिसऑर्डर्स को क्योर करता है। इसके अलावा जो पेशेंट जिन्हें पैरालिसिस हो चुका है, यानी कि पोस्ट पैरालिसिस का स्टेज वो देख रहे हैं, उस वक्त लोगों को मेमोरी लॉस ज़्यादा होता है, वो भी इसे यूज़ कर सकते हैं। ये रहा आज का सारा वीडियो। आई होप आप सबको ये जानकारी अच्छी लगी हो।
नमस्कार, welcome back to your own channel. आप देख रहे हैं डाइटिशियन लक्ष्मी डॉक्टर विनीत, मैं हूं आपकी अपनी dietitian and master of welcome back to your own channel.
इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।
आप देख रहे हैं डाइटिशियन लक्ष्मी डॉक्टर विनीत।